Bigg Boss season 18 के घर के अंदर जाने से पहले ही Nia Sharma को मिल चुकी है सबसे बड़ी खुशखबरी। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही हैं 6 अक्टूबर को बिग बॉस का ग्रैंड प्रीमियर होगा। 6 अक्टूबर से रात 9 बजे हम सबको बिग बॉस सीजन 18 देखने को मिलने वाला है। salman khan वापस आ रहे हैं। ऐसे में Nia Sharma जिस खुशी का इंतजार कर रही थी मेकर्स की तरफ से, वो खुशी अब Nia Sharma को मिल चुकी है। कौन सी बड़ी खुशखबरी है वो जो बिग बॉस के घर के अंदर जाने से पहले ही Nia Sharma के हाथ में आ चुकी है, चलिए आपको बता देता हूं। जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि धीरज धूपर को भी बिग बॉस सीजन 18 के लिए अप्रोच किया गया था। मोटी रकम धीरज धूपर को दी गई थी बिग बॉस के घर के अंदर आने के लिए, लेकिन धीरज कुछ और मांगे कर रहे थे, धीरज कुछ और शर्तें रख रहे थे जो कि मेकर्स मानने को तैयार नहीं थे, जिसकी वजह से अब ऐन मौके पर धीरज बिग बॉस के घर के अंदर जाने से इनकार कर रहे हैं, वो आउट हो चुके हैं। हर सीजन में हम सबको देखने को मिलता है कि जब बिग बॉस शुरू होने से 8-10 दिन पहले बड़े-बड़े जो नाम होते हैं ना, वो छोड़कर चले जाते हैं, क्योंकि उनकी मांगे कुछ ऐसी होती है। लेकिन इस बार मैं आपको बात करूं तो Nia Sharma के लिए धीरज धूपर का बिग बॉस छोड़ना एक बहुत बड़ा चमत्कार हो चुका है, क्योंकि धीरज के बाद अब निया बन चुकी हैं बिग बॉस सीजन 18 की सबसे ज्यादा महंगी कंटेस्टेंट। खबरें ये आ रही हैं कि Nia Sharma को 5 से 6 करोड़ रुपए का ऑफर दिया गया है। पहले धीरज धूपर जो थे वो सबसे महंगे खिलाड़ी थे, इससे भी ज्यादा मोटी रकम धीरज धूपर को दी जा रही थी, लेकिन अब धीरज जैसे ही बिग बॉस के घर से आउट हुए, बिग बॉस की नेम लिस्ट से, कंटेस्टेंट की नेम लिस्ट से बाहर हो चुके हैं, तो अब जो है Nia Sharma सबसे ज्यादा महंगी कंटेस्टेंट बन चुकी हैं। यानी एक तरह से निया ने हिस्ट्री क्रिएट कर दी है फीस के मामले में। इतनी ज्यादा फीस किसी भी कंटेस्टेंट को अब तक नहीं मिली है। साथ ही साथ आपको एक और बात बता दें कि Nia Sharma जो है वो मिनिमम कॉन्ट्रैक्ट भी साइन करने वाली हैं बिग बॉस की टीम के साथ, यानी पहले ही तय कर दिया जाएगा कि Nia Sharma मिनिमम इतने हफ्ते तो बिग बॉस के घर के अंदर रहेंगी ही रहेंगी। इससे पहले भी सीजन में देखा जाता था कई सारे कंटेस्टेंट थे, जैसे साजिद खान भी थे, वो भी मिनिमम कॉन्ट्रैक्ट साइन करके ही बिग बॉस के घर के अंदर आए थे। तो उसी तरह अब Nia Sharma भी 8 हफ्ते, 10 हफ्ते, 12 हफ्ते कुछ ऐसा जो है वो कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा, और जितने हफ्तों का कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा उतने हफ्तों तक निया हम सबको बिग बॉस के घर के अंदर देखने को मिलने वाली है। एलिमिनेट कोई भी नहीं उन्हें कर सकता, फिर चाहे वो नॉमिनेशन में आए, फिर चाहे जनता उन्हें पसंद करे या ना करे। लेकिन यहाँ पर निया को लेकर बड़ी खबर तो ये है कि इस सीजन की सबसे महंगी कंटेस्टेंट जो है वो Nia Sharma बन चुकी हैं। बाकी जितने भी कंटेस्टेंट होंगे वो Nia Sharma से कम फीस ले रहे हैं। ऐसे में आप इसको लेकर क्या कहना चाहते हैं, Nia Sharma के फैन हैं या नहीं, बिग बॉस का कितना इंतजार कर रहे हैं क्योंकि salman khan वापस आ रहे हैं, कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिख दें। और ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट्स के।